Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे टाइम, स्पीड और डिस्टेंस के प्रश्नों की, जो आपको GROUP - D एग्जाम के लिए बहुत हेल्प करेंगे। तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है, एक आदमी किसी स्थान को चार किलोमीटर पर घंटे की चाल से जाता है, वह साइकिल से सोलह किलोमीटर पर घंटे की चाल से लौटता है, इसकी पूरी यात्रा की औसत चाल क्या होगी? दोस्तों आपसे पूछ रहा है क्या औसत चाल, औसत चाल, ठीक है। औसत चाल का दोस्तों फॉर्मूला मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, टू एक्स वाई बटे में एक्स प्लस वाई होता है, ठीक है। अब देखिए थोड़ा सा इसको समझ लीजिए पहले। यहाँ पर कह रहा है एक आदमी किसी स्थान को, मान लीजिए यहाँ से लेकर यहाँ तक की कोई दूरी है, ये एक स्थान है, किसी स्थान को चार किलोमीटर की चाल से जाता है। जब ऐसे जाता है तो उसकी चाल कितनी रहती है, चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल रहती है, ठीक है। लेकिन जब वो साइकिल से लौटता है तो उसकी चाल सोलह की होती है। पहले तो चला गया चार की चाल से, लेकिन जब वो साइकिल से लौटा उसी चाल को तो उसकी चाल कितनी होगी, सोलह किलोमीटर प्रति घंटा। अब देखिए लौटा तो साइकिल से, इसलिए चाल ज़्यादा है उसकी, क्लियर। और यहाँ चार की चाल से गया था, क्लियर, एक घंटा में चार गया, यहाँ एक घंटा में सोलह। हो सकता है ये पैदल गया हो तब एक घंटे में चार किलोमीटर ही जा पाया हो, और ये साइकिल से आया है तो एक घंटे में सोलह किलोमीटर। तो यही होता है दोस्तों, पहले वाली चाल होती है एक्स और बाद वाली चाल होती है आपकी वाई। अब एक ही दूरी को वो दो बार तय करता है, एक बार गया एक बार आया, एक ही दूरी को उसने दो बार तय किया, इसलिए यहाँ पर दो आया। अगर एक ही दूरी को तीन बार तय करेगा तो यहाँ पर तीन आएगा। पहली चाल एक्स हो गई, दूसरी चाल वाई हो गई, ठीक है। बस यही फॉर्मूला है। टू इंटू एक्स कितना है आपका चार, वाई कितना है आपका सोलह है, बट्टे में क्या है दोनों को जोड़ेंगे एक्स और वाई को, तो दोनों को जोड़िए कितना हो जाएगा बीस। चार पच्चे बीस कटेगा, दो का मल्टीप्लाई सोलह से कर दीजिए, सोलह दूने का कितना हो जाएगा बत्तीस, डिवाइड में कितना है पाँच है, पाँच से कटा लो कितनी बार में जाएगा भाई पाँच छिक्के तीस जाएगा, दो बचेगा, ठीक है, दो में तो नहीं जाएगा, दशमलव बीस हो जाएगा, पाँच चौके बीस, सिक्स दशमलव फोर किलोमीटर पर घंटा। ये आपकी क्या होगी औसत चाल होगी। कहाँ दे रखा है सी ऑप्शन में। ये हो गया आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर। तो उम्मीद करता हूं कि सभी को प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया होगा, किसी को भी प्रश्न में कोई समस्या नहीं होगी। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक मोटर चालक 150 किलोमीटर दूरी पर स्थित एक स्थान के लिए 50 किलोमीटर पर घंटे की चाल से जाता है तथा वापसी में 30 किलोमीटर पर घंटे की चाल से लौटता है, इसकी संपूर्ण यात्रा की औसत चाल। क्या पूछ रहा है दोस्तों, वही पूछ रहा है औसत चाल, जो आपको मैंने अभी अभी बताया।
150 किलोमीटर की कोई दूरी है, ये जो दूरी है दोस्तों ये है 150 किलोमीटर की। अब इस दूरी को पहले वो तय करता है कितने की चाल से, 50 की चाल से, और वापसी में इसी दूरी को कितने की चाल से तय करता है वो 30 की चाल से। तो पहले वाली चाल एक्स, दूसरी वाली चाल वाई हो जाएगी, ठीक है। और फॉर्मूला क्या बताया मैंने, टू एक्स वाई बटे में एक्स प्लस वाई, यही तो बताया था। दो बार दूरी तय की जा रही है, एक ही दूरी को दो बार तय किया जा रहा है तो दो आएगा यहाँ, अगर एक ही दूरी को तीन बार तय किया जाए तो तीन आएगा, ठीक है। टू एक्स कितना है आपका पचास है, गुने वाई कितना है आपका तीस है, बटे में दोनों को जोड़ेंगे, दोनों को जोड़ेंगे तो अस्सी हो जाएगा, ठीक है। कटा लीजिए दोस्तों, बस आपके प्रश्न का आंसर यहीं पर आ जाएगा। अब आप यहाँ पर इसको कटाएंगे तो ये कितनी बार में कटेगा, देखिए मैं इसे कटाऊंगा जीरो से जीरो कटेगा, दो से कटाऊंगा इसे चार बार में, ठीक है, दो से कटेगा चार बार में। पचास का मल्टीप्लाई अगर मैं तीन से करूं तो ये कितना हो जाएगा एक सौ पचास, और बटे में कितना चार से डिवाइड करना कर दीजिए, चार से कटाएंगे चार त्रिक का बारह, तीन बचेगा तीस हो जाएगा, ठीक है, चार सत्ते अट्ठाईस, दो बचेगा नहीं जाएगा दशमलव बीस हो जाएगा, चार पच्चे बीस, सैंतीस दशमलव पाँच आपका आंसर आ गया। औसत चाल कितनी होगी सैंतीस दशमलव पाँच किलोमीटर, सैंतीस दशमलव पाँच सी ऑप्शन होगा प्रश्न के सही आंसर। उम्मीद करूंगा कोई भी स्टूडेंट ऐसा नहीं होगा जिसकी समझ में नहीं आए, सभी की समझ में आएगा बहुत अच्छे से, ठीक है दोस्तों। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, रानी अपने कुल यात्रा मार्ग को तीन समान हिस्सों में विपरीत कर उन्हें चालीस, तीस एवं पंद्रह किलोमीटर की चाल से तय करने का निश्चय करती हैं। भाई देखिए, रानी अपने जो कुल यात्रा मार्ग हो उनको तीन हिस्से में डिवाइड करती है, मतलब तीन बार उस चाल को पूरा करेंगी, एक बार चालीस की चाल से, एक बार तीस की चाल से, एक बार पंद्रह की चाल से। और मैंने आपको क्या बताया, अगर दो बार दूरी तय की जाए तो फॉर्मूले में दो आता है, अगर तीन बार एक ही दूरी को तय किया जाएगा तो फॉर्मूले में तीन आएगा। तो मैं यहाँ पर फॉर्मूला यहाँ पर लिख देता हूँ औसत चाल का, जब तीन बार यात्रा तय की जाए, तीन बार यात्रा तय की जाएगी तो थ्री एक्स वाई और जेड हो जाएगा, क्योंकि एक्स पहली चाल, वाई दूसरी चाल और जेड हो गई तीसरी चाल। जब दो चाल होती हैं तो एक्स और वाई आता है, अब तीन चाल हैं तो जेड भी आ गया। बटे में क्या रहेगा भाई, बटे में एक्स वाई प्लस का वाई जेड प्लस का जेड एक्स, ये बटे में रहेगा। बस कर लिए प्रश्न को, आंसर आ जाएगा, कुछ भी नहीं है अब तो। देखिए थ्री रहेगा, ठीक है, इंटू एक्स कितना है पहले वाली चाल कितनी है चालीस, इंटू वाई कितनी है दूसरी चाल तीस, जेड है तीसरी चाल पंद्रह, ठीक है दोस्तों, ये आपकी एक्स है, ये वाई है और ये जेड है, क्लियर मालूम है। बटे में एक्स वाई करना है, एक्स वाई मल्टीप्लाई है तो कर दीजिए, चार त्रिक का बारह और दो जीरो मतलब बारह सौ, क्लियर। प्लस फिर क्या करना है, वाई जेड, वाई और जेड दोनों का मल्टीप्लाई, पंद्रह तीन पैंतालीस और एक ये जीरो, ठीक है, इतना क्लियर। प्लस फिर क्या है, जेड एक्स, जेड एक्स दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे, पंद्रह चौके साठ और एक ये जीरो मतलब छः सौ, क्लियर। आप देखिए इधर करते हैं, थ्री इंटू चालीस इंटू तीस इंटू पंद्रह, यही तो दे रखा है ऊपर, और यहाँ सभी संख्याएं प्लस में है तो सभी को जोड़ेंगे, बारह सौ, छः सौ, अठारह सौ, अठारह में चार जोड़ेंगे बाईस सौ, बाईस सौ में पचास जोड़ेंगे बाईस सौ पचास हो गया ये, क्लियर, बाईस सौ पचास। अब इसको कटा के सॉल्व कर लेना है, आपके प्रश्न का आंसर आ जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ मैं कटाऊंगा तो ये जीरो से जीरो कटेगा, क्लियर, जीरो से जीरो कटेगा। अब देखिए किस संख्या से मैं कटाऊं, पंद्रह से इसे मैं कटाऊंगा दो सौ पच्चीस को, तो कितनी बार में कटेगा, देखिए पंद्रह एकम पंद्रह, ठीक है, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह कट गया, कितना बचेगा सात, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, पंद्रह बार में कट गया, पंद्रह से दो सौ पच्चीस पंद्रह बार में कट गया, क्लियर, कट गया। अब कटाएंगे दोस्तों यहाँ पर तीन से कटाएंगे पंद्रह को पाँच बार में कट जाएगा, ठीक है, पाँच से कटाएंगे पाँच अट्ठे चालीस कट जाएगा, ठीक है, और आठ त्रिक का ये कितना हो जाएगा चौबीस, तो औसत चाल क्या होगी चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा, चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा हो गई, जो कि पहले ऑप्शन में आपको दे रखा है। ये हो गया आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर। तो उम्मीद करूंगा कि प्रश्न सभी को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा, किसी को भी प्रश्न में कोई समस्या यहाँ पर नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक कार तीन किलोमीटर की चाल क्रमिक विस्तार को दस किलोमीटर, तीस किलोमीटर, साठ किलोमीटर की चाल से तय करती है। एक ही चाल को तीन किलोमीटर की एक दूरी है, उसे तीन चाल से तय किया जाता है, तीन बार अलग अलग चाल से। तो औसत चाल का मैं फॉर्मूला यहां फिर से लिख देता हूं, ठीक है, एक ही दूरी को तीन बार तय किया जा रहा है अलग अलग चाल से, तो तीन आएगा। फिर एक्स, वाई और जेड ये रहते हैं गुना में, ठीक है, एक्स वाई, वाई जेड और जेड एक्स, ये फॉर्मूला मैं पहले ही बता चुका हूं, फिर से बता दिया, ठीक है। अब देखिए सॉल्व कर लीजिए, थ्री एक्स कितना है दोस्तों आपका, एक्स दस है, दस ले लीजिए, वाई कितना है, वाई आपका तीस है दूसरी चाल, और जेड आपका साठ है तीसरी चाल, बटे में एक्स वाई। देखिए ये आपका एक्स है, ये वाई है, ये जेड है, एक्स वाई, तो एक्स वाई का गुना करिए, तीस का मल्टीप्लाई दस से करेंगे तीन सौ, प्लस फिर क्या है वाई जेड, वाई जेड कर लीजिए, छः त्रिक का अठारह और दो जीरो मतलब अठारह सौ। फिर क्या है जेड एक्स, जेड और एक्स का मल्टीप्लाई, छः का मल्टीप्लाई दस से करूंगा छः सौ, ठीक है। अब इधर कर लेते हैं, ऊपर क्या है दोस्तों three into ten into thirty into sixty, बटे में सभी से को जोड़ेंगे छः सौ और अठारह सौ कितना हो जाएगा चौबीस सौ, चौबीस सौ में जोड़ेंगे तीन सौ तो ये हो जाएगा सत्ताईस सौ, ठीक है। अब देखिए ये वाले जीरो से ये गया, ये वाले जीरो से ये गया, अब कटाएंगे दोस्तों, तीन से कटेगा सत्ताईस नौ बार में, तीन से कटेगा नौ तीन बार में, तीन से कटेगा छः दो बार में, दस का मल्टीप्लाई दो से कर दो, दस दूने का बीस हो जाएगा, तो बीस किलोमीटर प्रति घंटा की औसत चाल, बीस किलोमीटर प्रति घंटा बी ऑप्शन में दे रखा है, ये आपके प्रश्न का सही आंसर हो गया। तो किसी को भी कोई समस्या प्रश्न में दोस्तों बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ऐसा तरीका हम बता रहे हैं आपको कि बड़ी इजीली तरीके से आप प्रश्न को सॉल्व कर पाएंगे। कभी भी ऐसा नहीं लगेगा कि प्रश्न बहुत कठिन है, बहुत हार्ड है, लेकिन इनके नोट्स आप जरूर बनाइएगा ताकि बाद में आप प्रैक्टिस कर पाएँ अच्छे से, ठीक है दोस्तों। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक आदमी यात्रा पर पहले 240 किलोमीटर 40 की चाल से 40 के हिसाब से तय करता है और दूसरा 240 किलोमीटर 60 के हिसाब से तय करता है। यात्रा 480 किलोमीटर का औसत चाल क्या होगी? औसत चाल, ठीक है, औसत चाल पूछ रहा है। अब देखिए दूरी कितनी है 240 की, 240 की आपकी ये एक दूरी होगी 240 की। इसको 40 की ताल से तय किया उसने, 40 की चाल से, इस 240 किलोमीटर की दूरी को 40 की चाल से तय किया, ठीक है। और दूसरा 240 किलोमीटर, भाई देखिए ये 240 किलोमीटर है, इसी 240 किलोमीटर को फिर कितने की चाल से तय कर रहा है वो 60 की चाल से, ठीक है। टोटल यात्रा कितनी हुई 480 किलोमीटर। तो 240 उसने तय की 40 के हिसाब से, फिर 240 उसने तय की 60 के हिसाब से, टोटल यात्रा चालीस चार सौ अस्सी होगी कि नहीं होगी, क्योंकि दो बार में उसने तय किया है। इधर से गया 240 वो भी जोड़ा इसने, लौट के आया 240 वो भी जोड़ा उसने, तो टोटल 480 नहीं हो गया। तो पहली चाल एक्स, दूसरी चाल वाई, एक ही दूरी को दो बार तय किया है, तो टू एक्स वाई बटे में एक्स प्लस वाई रहेगा। अब टू है, एक्स कितना है आपका 40, वाई कितना है 60 है, बटे में एक्स वाई कर दो, दोनों को जोड़ दो, सौ आ जाएगा। दो जीरो से दो जीरो कट गए, दो चौके आठ, आठ छः अड़तालीस किलोमीटर पर घंटा। बताइए समझ में अगर नहीं आया हो तो पहला ऑप्शन सही हो गया इस प्रश्न का।
बहुत अच्छे से बता रहे हैं ताकि कभी भी आपको कोई प्रश्न ऐसा ना लगे कि गलत हो गया। हमेशा सही आंसर आएगा, तरीके से सॉल्व करेंगे, अच्छे से समझिए पहले प्रश्न को, ठीक है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक कार द्वारा 124 किलोमीटर की दूरी तय करने में 4 घंटे का समय लगता है। देखिए दूरी आपको दे रखी है, समय दे रखा है भाई, 124 की दूरी को 4 घंटे में तय किया, लेकिन कितने की चाल से तय किया वो नहीं पता। तो आप पहले यहाँ पर चाल निकाल लीजिए। चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे में समय होता है, ठीक है। दूरी कितनी है दोस्तों, 124 की है, समय 4 घंटे है, कटाइए चार त्रिक का बारह, चार एकम चार, तो चाल कितनी निकल के आ गई, 31 किलोमीटर पर घंटे की, ठीक है। अब आगे क्या कह रहा है, यदि उसकी चाल 9 किलोमीटर पर घंटा बढ़ा दें, पहले से 31 है, अगर हम इसमें 9 और बढ़ा दें तो ये कितनी हो जाएगी, 40 किलोमीटर पर घंटा हो जाएगी। 9 किलोमीटर बढ़ा दें तो 625 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा। क्या पूछ रहा है, समय, और समय बराबर क्या होता है, दूरी बट्टे चाल होता है। दूरी कितनी कह रहा है, 625 किलोमीटर की दूरी को तय करने में कितना समय लगेगा। चाल कितनी होगी दोस्तों, 40 हो गई। भाई चाल 31 थी, हमने 9 बढ़ा दी तो 40 हो गई। अब 40 से डिवाइड दे दीजिए आप इसमें, क्लियर, आपके प्रश्न का आंसर आ जाएगा। देखिए सबसे पहले मैं इसे कटा के छोटा कर देता हूँ, 5 से इसे कटाऊंगा तो पाँच एकम पाँच, एक बचेगा बारह, पाँच दूने का दस, दो बचेगा पच्चीस, पाँच पच्चीस पच्चीस, और पाँच से इसे कटाऊंगा तो ये 8 बार में जाएगा। अब ये कितना हो गया, एक सौ पच्चीस बट्टा आठ, आठ से डिवाइड करेंगे इसमें तो आठ एकम आठ कटेगा, चार बचेगा कितना पैंतालीस, आठ पंजे चालीस, पाँच बचेगा तो पाँच ऊपर आठ नीचे, पंद्रह सही पाँच बट्टे आठ घंटे का समय लगेगा। पंद्रह सही पाँच बट्टे आठ घंटे का समय लगेगा। पंद्रह सही पाँच बट्टे आठ घंटे पहले ऑप्शन में है, तो ये हो गया आपके प्रश्न का सही आंसर। उम्मीद करूंगा जितने भी प्रश्न कराए हैं सभी आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गए और कहीं पर भी कोई डाउट नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।